नमस्कार मैं हूँ सोनी मुलंगे आप देख रहें मेरे साथ परभनी आज तक आज हमारे साथ एक खाश शक्सी यह थे जो 2019 में परभनी लोग सभा मद्दार संग से वंचित भूजन अगाडी के तिकट पर ये लड़े थे और इन पे देड़ लाग लोगों ने विश्वास कि जी ने एक वेल एजुकेटर चेहरा हमारे सामने लाया है जिनका नाम है आलमगीर खान जी आपका परभनी आज तक में बहुत-बहुत स्वागत है हम आपसे यह जानना चाहते कि आप पॉलिटिक्स में कैसे आए देखे पॉलिटिक्स में तो मैं पहले से ही था और राजनी पॉलिटिक्स में जुडा था और परभनी में बारासा प्रकाशन बेड़कर को एक मुस्लिम चहरा चाहिए था जिस तरह से वंचित बहुजना घाडी ने सभी वर्ग के सभी समाच के लोगों को राजनी तिक भाग्यदारी दी और भाग्यदारी राजनी तिक भाग्यदार इसलिए जरूरी है कि अपने शेत्र को अपने समाच को और किस तरह से जिस मद्दार संग से आप चुनाव लड़ते हैं उस मद्दार संग के मद्दारों को आप अपने विजन को और डेवलप्मेंट को किस तरह उन तक पहुँचाए ये देखते वे बाड़ा साब ने हर सम से उमीदवारों को महराष्टा में 48 लोगसभा सीटों पर उमीदवार उतारे थे और जितने भी उमीदवार थे सभी उमीदवार एक एजूकेटेट थे उसी तरह परभनी से एक मुस्लिम चेहरे को बड़ा साब प्रकाशंबेट कर जी ने दिया और मुझ पर एक विश्व 2019 का हमने लड़ा था और जिसका माहराष्टा में परिणाम आया कि 44 लाग वोट वंचित बहुजनागाडी के हक में जनताने विश्वास जताया और इतना बड़ा वोट वंचित बहुजनागाडी को दिया तो यही एक चीज थी कि परभनी जिल्ले को एक मुस्लिम चेहरा च बहुत सारे उम्मिद्वारों के पास गए जहां पर बड़ा सा प्रकाशन बेड़कर के साथ जब मेरी पहली मुलाकात हुई तो पहली मुलाकात में ही बड़ा सा प्रकाशन बेड़कर ने मुझ पर विश्वास जताया और कहा कि आप परभनी मदार संग में वहां पर काम कर आदीए और जो भी परिणाम आएगा वो परिणाम को बिना देखते हुए आपको ये मददार संग के लिए ये मददार संग के नागरीकों के लिए काम करना होगा और ये विश्वास जताते हुए मुझे यहां से टिकेट दिया था और 2021 में जिस तरह से हमने अपना एक प्रोफामेंस दिया वो प्रोफामेंस एक यहां पर रिकॉर्ड बिल्ड करता है क्योंकि तीसरे पक्ष को इतना बड़ा वोटिंग अभी मिला नहीं है आज़ादी से जब से यहां पर चुनाव आते गए तो यह मुद्दों को लेकर हम यहां पर जनता के बीच आए थे जनता ने देड़ लाख वोट हमको दिया देड़ लाख वोटर्स ने हम पर विश्वास किया और तब से लेकर आज तक मैं यहां पर्भनी मद्दार संग में जंता के लिए उनके जो भी समस्याएं है उस पर आवाज उठाते वे वंचित बोजे नगाड़ी काम कर रही है पॉल्टिक्स को चमकाने के लिए आपने पर्भनी जिल्ला ही क्यों चुना है पर्भनी जिल्ला एक मराट वाड़ा विभाग का सबसे बैकवर्ड जिल्ला माना जाता है और आप देखते हैं कि पर्भनी जिल्ले के बाद जितने जिल्ले बने वो जिल्ले बहुत जादा आगे यहां से पर्भनी जिल्ले से आगे उनका डेवलप्मेंट है तो यहां पर परभनी जिल्ले का एक मैनोरिटी जिल्ला समझा जाता है जिसमें बहुत बड़ा वर्ग OBC समाज का है मुस्लिम समाज है S.E.S.T. समाज है तो यह चीज़ को देखते हुए जिस तरह से यहां पर नाइंसाफी की गई इस जिल्ले को लेकर और नाइंसाफी यह राजनीतिक लोग ही यहां पर यहां के नागरीकों के साथ किया तो उस चीज़ को हम जनता तक पहुँचाना चाहते हैं और उनको बताना चाहते हैं कि जिस तरह से मैंने पहले भी कहा कि सरकार की बात करते हैं कि सरकार कौन सी सरकार होती है सरकार होती है जनता जनता मालिक है ये एक लोकतंतर देश है यहां पर संभीधान से देश को चलाया जाता है लेकिन आज का वातवर और माहुल किस तरह का आप देखने में आ रहा है कि 2014 से अभी तक देश की इस्तिती आरतिक इस्तिती सिर्फ नहीं हमारे जिल्ले की बलके देश की आरतिक इस्तिती को बिल्कुल ही बर्बाद कर दिया गया है तो उस चीज़ को हम जनता तक लेकर जाएंगे और ये आज जो सत्ता में बैठी वी एक डिक्टेटरशिप की सरकार चलाई जा रही है जहां पर मीडिया भी जो भूमी का निभाना चाहिए वो मीडिया बिक चुका है जो नैशनल मीडिया अगर आप कहो तो जादा से जादा 90% मीडिया आज सत्ता में बैठे लोग की ही बात करता है उन से सवाल नहीं करता बलके उनके जो कहे हुए बातों को ही उनके हां में हां मिलाता है तो ये मीडिया का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल होता है कि आप सत्ता में बैठे सत्ताधारी लोगों से सवाल करें तो ये चीज़ हमको यहां पर एक बहुत बड़ी लड़ाई लड़नी है और जिस तरह का आपका बैगराउंड चाहिए कि आपको बिलकुल ही क्लीन भरस्टाशार से मुक्त एक उम्मिदवार चाहिए जो इन से मुकाबला कर सके वरना आपने हाल देख लिया महाराश्टा राज्ये में क्या हुआ महाविकास अगाडी बनी तब से लेकर अभी तक बीजे पी और उनकी ही चलती आई भई विकास कहां गया महाराश्टा राज्ये में यही तो चीज़ है ना आप ये बात तो ये बताईए कि जो जनताने विश्वास जताया था शिफसेना के आमदारों को चुनकर भेजा ये आमदार अपने एक व्यक्तिकत उस पर अपने बल पर छे से साथ आमदार चुनकर आ सकते होंगे लेकिन जादा से जादा आमदार अपने पार्टी के लेबल पर चुनकर आए हैं और इस तरह का जो विस्तार की बात की जा रही है विस्तार से अब रहे दो साल बाकी अब दो साल में आप क्या यहां पर रंग दिखाएंगे आप कितनी भी बड़ी काइबिनेट क्यों ना बना ले आप लेकिन सवाल तो यही उठता है ना कि हमारे महाराष्टा राज्य को विकास दो साल में आप की सरकार नहीं कर सकती एक यहां पर चाहिए कि एक मजबूत सरकार बने एक मजबूत आपोजिशन खड़ा हो और उसी के साथ जब मजबूत आपोजिशन रहता है तभी एक राज का एक शेत्र का एक विकास सामने जनता के को नज़र आता है यह किस तरह की प्लैनिक कर रहे हैं आसके लिए किस तरह कि प्लैनिक वंचित बोजा नागरे के जरीश से सुचिए कि बारासा प्रकाश अमबेड़कर जो हर वर्ग का वंचित रखा हुआ व्यक्ति नागरिक उसकी आवाज का नाम है बारासा प्रकाश अमबेड़कर जी चाहे वो मुस्लिम समाच के आरक्षन को लेकर बात हो या OBC आरक्षन को लेकर के बात हो हमेशा आगे बढ़कर अपनी बात और अपना आंदोलंग दर्च किया है तो यही मैं कहना चाहता हूँ कि जितने भी समाज है और बारासाब जितने वंचित समाज माइकरो OBC, OBC, मुस्लिम समाज, SC, ST, यह सभी को अन्याएज जिनके साथ हुआ आज मैं यही बताता हूँ कि आज मुस्लिम समाज का हाल कितना बुरा है एजुकेशन में पीछे है, बिजनस में पीछे, कोई उनको लोन नहीं देता तो इसी तरह जितने दूसरे समाज है, मातंग समाज है, धनगर समाज है यह समाजों के लिए उनकी आवाज बनने के लिए आज जो नेता हमारे पास आये हमारा वोट लिया सेक्यूलर पार्टी के नाम पर कॉंग्रेस ने मुसल्मानों से वोट हासिल करते गए लेकिन आज उनकी इस्तिती इतनी बुरी से बुरी क्यों हो रही है शिक्षा में पीछे है, चिकिस्ता उनको नहीं पहुँच दी महिलाओं को इंपावर्मेंट नहीं किया जाता तो सबसे बड़ा मुद्धा है कि एजूकेशन का तो ये एजूकेशन में वंचित रखा गया ये सारे समाजों को तो हमको जरूरी है कि आज बाड़ा साफ प्रकाश अमबेड कर जो अपनी लड़ाई लड़ रहे हैं जनता को भी उटकर के एक नया बदलाफ के लिए खड़े होना जरूरी है जो के बाबा साफ अमबेड करके पोत्रे है और मुझे भी गर्व है कि बाबा साफ अमबेड करके पोत्रे बाड़ा साफ प्रकाश अमबेड करके साथ मुझे काम करने का मौका मिला है सबसे पहले हम यही चीज़ जंता को आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ कि आप लोग जब अपने शेत्र की बात करते हो अपने गाउं की बात करते हो जिला परिशत की बात करते हो पंचायत समीती है तो वहाँ पर जो योजनाओं को लेकर आना चाहिए जितने हमारे तालुके है जहां पर हर समाज हर वर्क का व्यक्ति वहाँ पर रहता है तो क्या आप सहमत अगर से होते हो कि भई जितने हमने प्रतिनीधियों को चुमकर भेजा वो आपके समाज के लिए अगर काम किया है आपके समाज को डेवलब करने के लिए आपके समाज को तरक्की देने के लिए अगर वो प्रत्याशी प्रतिनी धी ने आपके लिए काम किया है तो वो दिल आपका खुद गवारा करेगा कि हम इनको दुबारा चुन कर लेकर आएंगे लेकिन आप देखिए किस तरह से आज हमारे परभनी लोगसवा मदारसंग में ना हमारे पास M.I.D.C. है ना ही हमारे पास युवाउं को रोजगार है ना हमारे पास अच्छी हेल्थ सुवीदा है चिकिस्ता बिलकुल ही पीछे है अगर कोई चीज बड़ी अगर आपरेशन करना है तो आपको फिर औरंगाबाद जाना पड़ेगा पूने जाना पड़ेगा क्यों आप यहां पर नहीं कर सकते मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ में आपका इतना बड़ा फंड आता है आपर कहां पर इस्तेमाल किया जाता है कहां पर उसका यूज होता है यह चीज को पूछने वाला कौन है जब आपोजिशन ही नहीं रहेगा तो पूछेगा कौन और फिर यह अपनी दुकान चलाते रहेंगे अपने महल बनाते रहेंगे अपने बैंक बैलंस बढ़ाते रहेंगे और जनता फिर वही कटनायों का सामना पर फिर जनता को ही करना पड़ेगा और जनता को ही दुश्वारियों से गुजरना पड़े को परभनी चिला महान Counter Score के वेवस्ता के बारेमें क्या कहें जाते हो परभनी महान subscribed были का का हाल तो हर यहां के परभणी महाने और फालिकाऊ किना ग्रीक को पता HAVE did 15 साल तक सता में बैठे रहे कॉंग्रेस यहां पर महानगर पालिका पर अपने एक बहुमत से यहां पर महानगर पालिका को चलाया हूँ और पांच साल तक चलाने के बाद आज आप सडकों की हालत देखिए ड्रेनेज की हालत देखिए खुले नाले देखिए अगर कोई व्यक्ति बाहर से यहां पर आता है तो उसको क्या चाहिए कि आपका शहर कैसा नज़र आए तो यह चीज़ हम बड़े ही अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि इस तरह से बुरा हाल पर बनी महानगर पालिका का क्या गया स्ट्रीट लाइट नहीं है पानी बराबर से साफ नहीं आता तो यह बहुत सारे मुद्धे हैं जो जनता आज देख रही है और बिलकुल मैं यही कहना चाहता हूँ कि जनता को इनको जवाब देना आपको जरूरी होगा क्योंकि जनता ही अगर उटकर खड़ी होगी अगर यह भूमी का जनता निभाएगी तभी बदलाव आप आएगा और परभनी चमकता हुआ शहर नजर आएगा खुबसूरत सा शहर नजर आएगा वरना फिर आपको वही खड़े जगत जर्मनी भारतात परभनी है तो अब यह मिसाल ऐसी दिनी पड़ेगी के जगत जर्मनी है खड़्यात परभनी है तो यह परभनी का हाल पूरे खड़े सड़कों पर लोग जहां से गुजरते हैं महीलाएं हैं प्रेगनेट महीलाएं जो इंटीर से उनको बाहर आना पड़ता है कई महीलाओं की तो डिलवरी रा होती है सीधे सीधे तोर पर तो ये एक एक तो मजाख जनता का ये बना रहे हैं या ये जनता को पागल या बेखुफ समझते हैं और इस तरह की हरकत करने से मुझे तो ये लगता है कि ये जनता को एक गाली देने वाली बात हो गई तो जब आप नगर से वक आपको चुनकर भेजा गया, पांस साल तक आप महानगर पालिका में बैठे और ये नोटंकी आपको आज करनी पड़ रही है, अगर आप अपने वार्ड में अगर काम किये होते, अपने वार्ड को अगर आप प्रशासन से काम करवाए होते, आपके अंदर उतनी capability, खाविलियत होती, तो ये आपका वार्ड हो सकता था, कि परभनी का नंबर वन वार्ड बना कर आप दिखा सकते थे, ये चीज़ आपको करनी नहीं थी, जितने भी यहांपर टेंडरिंग है, हमको तो सारा चीज़ पता है, सारे नगर सेवक, एक नगर सेवक बुद्वन साब की बात नहीं है, जितने सोशल वर्क कर देना नहीं होता, आप टैंकर पानी के लगा कर पानी घर घर तक पहुंचाने से आप एक महान व्यक्ति नहीं बनते, आपको कॉर्परेटर नगर सेवक बना आ गया, आपका जिम्मेदारी होता है कि आपके वार्ड के अंदर ड्रेनेज लाइन, जो ओपन ड् पानी से, सडकों को आप ठीक कर सकते थे, बजट नहीं आ रहा या बजट आ रहा है, क्या इसमें हमको नजर नहीं आता कि ये भरष्टाशार सबसे ज़्यादा हमारे महान अगरपाली कम है क्या जाता है, उसी का कारण है कि आज जंता को ये दिश्वारी का सामना करना पाने के लिए खड़े में लेट रहे आप, साहन बुती आपको सोच रहे के मिल जाएगी, लोग हस रहे हैं आपके ओपर थूक रहे हैं लोग, एक शरम की बात है आपके लिए कि आपको खुद जाकर के खड़े में लेटना पड़ाँ, तो ये मैं समझता हूँ कि आज अग कर सेवग उनको पकड़िये पूछे कि क्या चोड़ी की तुम शिवसेना को आज तक सपोर्ट नहीं मिला, इसके वज़े से परभनी की डेवलप्मेंट रुके वाली है, अगर आप बहुजन वंचे दागाडी से चुनके आओगे, तो आप इसकी विकास के लिए आप क्या क अगर आपको भी ऐसा सपोर्ट नहीं मिला तो आप कुछ करताओगे या नहीं होता है, काम होता है संविधान से, काम होता है नॉलिज से, यानि के जानकरी से, जितने नगर सेवक है उनको दस टके की जानकरी नहीं है कि प्रशासन को किस तरह से काम करवाया जाए, अगर जा सिदा सिदा हम ये कह सकते कि वह सारे ब्रह्ष्टाशारी है अपना जे भरना है उनको कुछनावाया मैंने दस لاっ कुछा किया या इतना किया मुझे 50 ला पार साल मेंना है कोटी बनाना है ये फिकर उनकी है ये फिकर से जिस टाइम पर आप चुनकर गए उस टाइम पर अगर आप खड़े में लेटते उस टाइम पर आप प्रशासन को जिंजोडते उनको लेकर आकर काम करवाते तो हम मानते आपको और सलूट करते हैं लेकिन ये पांस साल का पुरा मज़ा उठाने के बाद मलाई खाने के तो आपको याद आ गया अभी पबलीक किसान मोती लेने के लिए चले गए आप लोग मैंने समझता हूं कि आपको किसी की सपोर्ट की जरूरत है अब पक्षभी अगर से नगर सेवक या आमदार या खासदार चुनकर आता है तो वो काम करवा कर दिखा सकता है सरकार क्या हो करके शहर के फ्लाइओवर ब्रेज सुवीदाय स्ट्रीट लाइट्स यह सारे चीज़ें आज पर्भनी में क्या हमको दिखती है क्या पर्भनी के नागरिक अपनी जेब से सरकार को टैक्स नहीं देते क्या हाउस टैक्स नहीं देते या आप छोटा सा अनाज भी खरीदते हो तो अभी आपको टैक्स देना है तब भी तो जीस टी की बात आ गई यहाँ पर तो स्टुडेंट्स को पैंसिल खरीदने पर भी टैक्स लग रहा है अभी पर्भनी जिले में जिस तरह से रष्टाच देना चाहिए हमको आजमाना चाहिए आपको जब आप हमको अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाओगे क्योंकि अभी तक आप दूसरे पक्ष को अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाते हैं और उनको देखा आपने तो हम यह आप जंता से गुजारिश करते हैं जंता से हमार एक निवेदन यही है कि आप इस बार इस तरह के प्रतिनिद्यों को आप चुनकर भेजें जो महानगर पालिका के बारे में जानकारी रखते हैं जिनको आपका दर्द महसूस होता है जो अधिकारियों को काम करवाने के लिए खड़े हो प्रशासन को रोड़ पर लेकर आए और जनता के डिवलप्मेंट के लिए जनता के बीच 24 घंटे अवेलेबल रहे उप्लब रहे तो इस तरह के अगर आप अगर से हमको मौका देते हैं तो यह चीज़ हम तभी कर में पहुँचेंगे और आप जनता से ही ये एक उम्मीद है के वंचित बोजन अगाडी को आप मौका दीजिए और पांस साल में हम हमारे जितने वार्ड में प्रतिनेदी चुन कर जाएंगे सभी वार्डों पर एक नंबर का वार्ड बना कर दिखाने की कोशिश और उसको क अधिद्वार ब्रस्टाचार नहीं बरदाश्ट करेगा और जो जनता का पैसा है जनता के सुविधाओं को सुविधाओं के लिए इस्तेमाल किया जाएगा परवनी जिला एक शेथकरी का बहुत ही बड़ा एक बेल्ट है उस तोड़ कामकार यहां पर काम करता है गन्यका खेटी होता है उसकी खेटी है तो यहां पर यह चाहिए के आपको farming sector याने के شेड के यो जो योजना यह है कि आज हमारे किसान तक यहाँ पर पहुँच पा रहे है या नहीं पहुँच पा रहे है यह भी काम किसका होता है केंदर योजना है राच्ज्य योजना है तो यह सारे योजना हो को लेकर आना किसान तक वो पहुँचाना उनके लोन माफ करवाना ये जिम्मेदारी होती है एक सरकार की और यहां के आपके एक प्रतिनी दी की चाहे वो आमदार हो या खासदार हो तो ये चीज़ को डेवलपमेंट करने के लिए हमको क्या चाहिए तो यहां पर हमको चाहिए कि एकनॉमी कंडिशन जिल्ले का कैसे बढ़े उसके लिए हमको किस शेतर में काम करना है तो जब यह शेती फार्मिंग सेक्टर है तो हमको चाहिए कि यहां पर ऐसे इंडस्ट्री को लेकर आएं जहां पर एक फार्मिंग सेक्टर में जो काम कर सके फूड प्रोसेसिंग प्राइवेट सक्टर को इन्वाइट करें जिससे हमारे जिल्ले का रेविन्यू बढ़ेगा हमारे जिल्ले में रोजगार बढ़ेगा तो यह चीज मैं चाहता हूं कि आप लोग इस पर हम लोग ध्यान देंगे आप एक पेशे से सॉफ्ट्वेर इंजिनियर हो मेरा पॉलिट में मुझे बहुत पहले से ही इंटरेस्ट था क्योंकि जिस तरह से हम देखते हैं कि हमारे एक देश को अगर देश के लिए कुछ करना है यहां पर ज्यादा आज माहौल क्या बना हुआ है राजनीती मतलब पैसा आज रक्षे वाला मुख्यमंदरी चाय वाला प्रधान ठीक है तो लेकिन जो ये लेवल से आटो चलाने से लेकर मुख्यमंदरी तक पहुंस सकता है जो काली पिली पर बैटकर चकर काटने वाला एक बड़ा व्यक्ति बन सकता है आज हजार करोड़ों का आदमी बन सकता है तो ये आज हो गया है कि इसको बिजनस के तोर पर देख कर इस्तेमाल की जा रही है तो ये लोग को आज डर है दिल में आज उसी के कारण से आज चालिस आंदर भागे हैं चालिस मंदर को खरीदा नहीं गिया है चालिस आंदर अपना 1000 कोटी जो अवे तरीके से अपना एक संपत्ति एक बड़ा इंपायर खडा किया गया है उस को क के पास उनकी एजंसीज भाजब की आज जो बैटीए काम करी एंके पास सबूत है बीना सबूत के वो जेल को नहीं जाते क्योंकि उनकी पास है उनूने ये काम किया है तभी तो उनके हाथ को कुछ प्रूव लगाएं तो हमको ये चाहिए का आज जो हमको अमीदवार सी बी आई या जो भी आपके मिशिनरीज आप गरेट करवा कर दिखा दें ये चैलेंज है बाजब सरकार को नहीं करवा सकते क्योंके बाड़ा सा प्रकाशन मेड़कर एक स्वाबिमानी नेता है और उन्होंने हमेशा जनता के लिए खड़ा होकर के जनता की आवाज बन करके काम किया अगर से उनको यही पॉलिटिक्स में कमाना होता पैसा होता तो मैं दावे के साथ कहता हूँ क्या आज शरत्वार से बड़ा आदमी राजनीती में होता तो वो प्रकाशन मेड़कर होते तो यह थे आलमगीर खान जी जो पेशे से साथ्वेर इंजिनियर है इन्होंने पॉलिटिक्स को चुना है और ऐसे ही किसी खास वक्ति मत्वत से हम फिर से मिलेंगे तब तक के लिए दिजिए इजाजत आप देखते रहे हैं परभनी आज तो मिर्जा मेश परभनी अगर आप परभनी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुफ्त लेना थे तो संपर्ख जरूर करें मिर्जा मेश परभनी घर पहुंच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्ख करें मोबाइल क्रमांग को 8830-266-947 समीर टेंट हाउस खुद्रती कोर्नर कादराबाद प्लोट परभनी हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान की राइपर मिलेगा शादी, एंगेजमेंट, छिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्ख करें सयद मुझ्यमिल मोबाइल क्रमांग 97666-18126 मेहबू पार्क फंक्शन हॉल मनसबनगर जाम परभागेट दर्गा रोड परभनी शादी होया एंगेजमेंट, छिल्ला होया जुमागी, मीटिंग होया फिर कुछ और परभनी में तो भाया सिर्फ एक ही नाम मेहबू पार्क फंक्शन हॉल मनसबनगर जाम परभागेट दर्गा रोड परभनी बुकिंग शुरू है, मोबाइल नमबर 9960569383, 842190333 इसके साथ ही 9822829035 हाजी महबूप अनसारी, याद रहे आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाए आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करे SPS English Speaking Classes मासुम कॉलनी दर्गा रोड परभनी अगर आप घर बेठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कॉन्टाक करे SPS English Speaking Classes मोबाइल नमबर 9823797828 कॉलिटी की तलाश यहां खतम King of Bells, शनिवार बाजार के पास नानल पेट कॉर्नर परभनी लेडी स्पर्स, स्कूल बैग, ओरिजिनल लेधर बेल्ट, कमर बेल्ट, वालेट, बोडी स्प्रे, परफ्यूम और भी बहत कुछ एक बार जरूर आए King of Bells, शनिवार बाजार नानल पेट कॉर्नर परभनी